तो फ्रेंड्स, इस बिल्डिंग का लुक अभी सुबह के वक्त आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का नज़र आता है, जो कि काफ़ी खूबसूरत बिल्डिंग है। अंदर से भी हम आपको इंटीरियर दिखाने वाले हैं कैसा इसका लुक देखने को मिलेगा। जैसे ही नाइट होती है तो नाइट में आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत यहाँ पे लोकेशन देखने को मिल रहा है। काफ़ी ज़बरदस्त लाइटिंग है। ये वैसे डेकोरेशन लाइट भी है और हमारी electric wiring वाली लाइट भी मौजूद है यहाँ पर, जो कि काफ़ी खूबसूरत। ऊपर पांच पंखड़ियाँ, छः सात पंखड़ियाँ हैं, नीचे बहुत सारी कंसील्ड लाइट है। ओके, साइड से हम आपको दिखाते हैं। देखो ये नीचे की तरफ लाइटें लगाए हैं, ऊपर की तरफ भी लगाए हैं और आगे की तरफ जाएंगे तो कॉर्नर में ये देख सकते हैं दो, और छत के अंदर ऊपर की साइड देखें छज्जा, एक गोलनुमा आकार का जो छज्जा आपको देखने को मिल रहा है, काफ़ी ज़बरदस्त।
दोस्तों आज मैं आपको मैं अपनी साइड का एक ज़बरदस्त इंटीरियर दिखाने वाला हूँ। किस तरह से मैंने वहाँ पे वायरिंग की, किस तरह से मैंने लाइटिंग वगैरह फिटिंग की, वह सब कुछ हम आपको डिटेल में दिखाने वाले हैं। इस साइड की बहुत सारी वीडियोस मैंने अपलोड कर रखी है यूट्यूब चैनल पे, जाके ज़रूर देखिए। हमारे चैनल पे बहुत सारी वायरिंग्स वगैरह की बहुत सारी लिमिटेशन अनलिमिटेड वीडियो आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर नहीं मिलती है तो electric science trick या फिर electric house wiring आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो सबसे पहले हमारी ही वीडियो ऊपर देखने को मिलेगी। तो उम्मीद है आपको वीडियो समझ में आएगी। तो फाइनल तक हम आपको इंटीरियर दिखाने वाले हैं, हम किस तरह से काम करते हैं, किस तरह से हम बिना ट्यूबलाइट के भी कमरों के अंदर रोशनी ला देते हैं। और एक और इंटरेस्टिंग बात, एक ऐसा झूमर जिसके अंदर सिर्फ हवा आती है लेकिन उसकी फ़ैन की पंखड़ियाँ नज़र नहीं आती। ऑलमोस्ट जितने भी फ़ैन होते हैं सब में पंखड़ियाँ होती है ना, लेकिन मैं आज आपको ऐसा झूमर दिखाने वाला हूँ उस इंटीरियर डिज़ाइन के अंदर जिसमें आपको देखने के बाद होश उड़ जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे इसी तरह से इंटरेस्टिंग वीडियो आती रहेगी। बहुत समय से मैं आपको वीडियो अपलोड करके दिखा रहा हूं और मैं बहुत बड़ा प्लानिंग कर रहा हूं आप लोगों के लिए, तो चैनल पे बने रहिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
अंदर चलते हम आपको दिखाते हैं इसके रूम किस तरह से डिज़ाइनिंग किए गए हैं, हमारी electric wiring lighting कैसे इसके अंदर इंस्टॉलेशन की गई है। चलिए देखते हैं। और आप देख सकते हैं हम यहाँ पे इंक्लूड होते हैं अंदर। आप नीचे देख सकते हैं हॉल है बहुत बड़ा, ठीक। अब ऊपर की तरफ हम आपको दिखाते हैं क्या लोकेशन है। तो चलो सीढ़ियों के थ्रू हम ऊपर चढ़ते हैं तो आपका भाई आपके सामने खड़ा है और आपको इंटीरियर electric वर्क दिखाने वाला है। तो जैसे ही हम ऊपर आते हैं तो सबसे पहले आपको नज़र आता है एमसीबी बॉक्स, ओके, और यहाँ पे स्विच बोर्ड्स वगैरह। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ सबसे पहला रूम जो कि काफ़ी अच्छा है। तो इस साइड में हम चलते हैं पहले रूम की तरफ। तो ये हम अंदर घुसते ही एक ये मेहमान वाला रूम जिसे बोला जाता है, ये वो रूम है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी सारे स्विच बोर्ड है, जैसे कि हम आपको दिखाने वाले हैं लाइटिंग वगैरह। तो ऊपर देख सकते हैं फॉर सीलिंग है और कुछ लाइटें सीलिंग के अंदर लगा दी गई है। ओके, तो अब यहाँ पे स्विच बोर्ड देखें ब्लैक कलर के हैं, काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन के साथ में। एमसीबी मैंने रूम बाय रूम लगा दिया है, वैसे बाहर भी है लेकिन रूम के अंदर भी एक सेपरेट एमसीबी मैंने इंस्टॉल कर दी है।
ये स्विच बोर्ड है बाहर की लाइटें वगैरह चलाने के लिए, पावर प्लग है, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं छज्जा जो आपको मैंने नीचे से दिखाया वह इसके अंदर ये वाली लाइटें लगा दी गई है इसके स्विच। और ये बाहर की तरफ रोड का नज़ारा देखने को मिलता है। वैसे तो ये गार्डन वगैरह के अंदर बिल्डिंग बनती है ना तो वो भी ज़्यादा खूबसूरत नज़र आती है, लेकिन यहाँ पे अभी रोड वगैरह है, कोई ऐसा बात नहीं है, लेकिन ज़बरदस्त बिल्डिंग है। सबसे पहले हम किचन दिखाते हैं हम आपको किचन में किस तरह से फिटिंग की है हमने। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सबसे पहले इंक्लूड होते ही आप देख सकते हैं बारह मॉडल का बोर्ड है, ठीक है। ये बोर्ड पूरे किचन की रोशनी लाइटिंग वगैरह करने में हेल्प करता है। और ये स्विच बोर्ड आप देख सकते हैं इसके अंदर मिक्सर ग्राइंडर वगैरह सब कुछ चलाने के लिए। और यहाँ पे दो सॉकेट्स हैं जो कि एक गीजर का है सोलह एम्पियर और एक है फ़िल्टर मशीन का, ठीक है, वाटर फिल्टर मोटर, ओके। तो दो पिन लगा दी गई है, इसके स्विच अदर बोर्ड के अंदर इंस्टॉल किए गए हैं। चलिए किचन तो आपने देख लिया होगा, अब हम आपको दिखाते हैं एक रूम। एक रूम दिखा दिया, अब दूसरा रूम है यहाँ पे। तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा लाइटें, बहुत ज़्यादा मात्रा में लाइटें हैं यहाँ पे। आप कम भी लगा सकते हैं, डिज़ाइन आप कॉपी करके आप अपने घर पे यूज़ ले सकते हैं। काफ़ी ज़बरदस्त डिज़ाइन है। और इसके अंदर भी एक एमसीबी इंस्टॉलेशन की गई है जो कि इन्वर्टर की और एक मेन फेज़ की एमसीबी, और ये बारह मॉडल का बोर्ड यहाँ पे इंस्टॉल किया गया है जो कि लाइटें वगैरह। और ये है टीवी, टीवी वगैरह चलाने के लिए बोर्ड है जो कि अभी यहाँ पे कारपेंटर वाला जब काम होगा ना तो ये स्विच बोर्ड खुल जाएगा, ठीक है ना। तो ये है बाथरूम के लिए, बाथरूम के गीज़र वगैरह ऑन वगैरह ऑफ करने के लिए और लाइटिंग वगैरह चालू करने के लिए ये स्विच बोर्ड इंस्टॉलेशन किया गया है, ओके। और ये स्विच बोर्ड है लाइट्स वगैरह फ़ैन वगैरह जो कि यहाँ पे बेड लगने वाला है, तो बेड लगेगा तो ये भी खुल जाएगा। आजकल डिज़ाइन के अंदर स्विच बोर्ड वापस से खुल जाते हैं, आपको मालूम है, ठीक है। अब इस रूम के अंदर चलते हैं। वैसे मैं आपको अभी एग्जांपल ज़रूर दिखाने वाला हूँ कि कहाँ पे कारपेंटर का कैसे काम होता है। तो ये देख सकते हैं ये दूसरा रूम है, सॉरी तीसरा रूम है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके की डिज़ाइन देखने को मिल रही है। डिज़ाइनिंग लाइट के अंदर छत के अंदर जो पैनल लाइट लगाई जाती है ना, वो रोशनी के मुताबिक लगाना पड़ता है ताकि हमें साइडों में ट्यूबलाइट्स वगैरह लगाने की आवश्यकता ना हो। तो आप सीलिंग के अंदर ही बड़ी-बड़ी लाइटें लगा दें ताकि आपको ट्यूबलाइट्स वगैरह ना लगानी पड़े। तो इसके अंदर भी हमने सेपरेट एमसीबी लगा दी गई है जो कि रूम के अंदर ऑन ऑफ करने में काम आती है, ओके। तो ये है बेड वाला एरिया। तो बेड के साइड में ये हमने स्विच बोर्ड लगा दिया है, बट ये भी खुल जाएगा कभी कारपेंटर का काम होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वही वाला स्विच बोर्ड है जो कि चौकोर में है, आठ मॉडल का, ठीक है। ये भी बाथरूम के अंदर लाइटिंग वगैरह गीज़र वगैरह ऑन ऑफ करने के लिए वर्क करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी एसी का कनेक्शन हमने गीज़र वाले पॉइंट में कर दिया है इमरजेंसी, ओके। तो ये देख सकते हैं ये गीज़र का पॉइंट है, पीछे हमने एक स्विच बोर्ड लगा दिया है गीज़र के लिए। तो ये आउटसाइड में गीज़र है, ओके। तो अब हम चलते हैं बहुत ही ज़बरदस्त रूम है जिसमें फाइनल वर्क किया गया है। तो ये वाला रूम है, काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन के साथ में आपको देखने को मिल रहा है। इसके अंदर बेड वगैरह सब कुछ लगाए गए हैं, एलईडी पैनल वगैरह सब कुछ इंस्टॉलेशन किए गए हैं। ये फ़ैन और झूमर दोनों एक ही जगह इंस्टॉल किए गए। अब आप कहेंगे फ़ैन कहाँ पे है, चलिए मैं आपको आगे अभी तो बताता रहता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है काफ़ी ज़बरदस्त रूम और काफ़ी कूल डिज़ाइन, काफ़ी सिंपल सोबर और ज़बरदस्त मॉडल के साथ में देखने को मिल रहा है। ओके, तो ये देख सकते हैं ये पूरा राउंड है और सामने देखते हैं एलईडी पैनल है जो कि पीओपी का बनाया हुआ है। सामने बेड है और ये है स्विच बोर्ड प्लेन दीवार है। इसके अंदर पूरी लाइटिंग कनेक्शन है और इसमें भी हमने सेपरेट एमसीबी इंस्टॉल कर दिया है। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं पूरी रूम की लाइटें ऑन ऑफ हो जाती है इसकी मदद से। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं बेड के पास में जो लाइट देख रहे हैं इस बटन से बंद होती है, ये देख सकते हैं ये वाली, और सामने एक और है, ये दोनों एक साथ बंद होती है। तो इसकी प्लानिंग भी पहले से ही करनी पड़ती है ना, अगर डिज़ाइनिंग अगर पहले से होती है तो उस हिसाब से हमें वायरिंग करनी पड़ती है। और एक इस साइड में भी लाइट है और एक और स्विच बोर्ड है इस साइड में, ठीक है। तो इस साइड में जो स्विच बोर्ड है ना उसके अंदर एक एक्स्ट्रा बटन है, वो किसका है, सोते सोते आपको फ़ैन को ऑन करना पड़ेगा। तो फ़ैन चालू करने के लिए झूमर, फ़ैन चालू करने के लिए सोए हुए आप चालू कर सकते हैं। फ़ैन कहाँ पे आप, आप कहेंगे, चलिए मैं आपको अभी समझाता हूँ फ़ैन है कहाँ पे। चलो मैंने बटन को दबा दिया है और मैं आपको सबसे पहले रूम दिखा देता हूँ।
तो ये वाला बाथरूम के लिए स्विच बोर्ड है जिसमें गीज़र का बटन है और एक एसी का बटन है, ठीक है, और बाकी लाइटिंग वगैरह के स्विच बोर्ड इंस्टॉल किए गए हैं।
तो एसी का और गीज़र का हमने यहाँ पे बाथरूम के पास में लगा दिया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन यहाँ पे इंटर है जो कि सिंगारदान है, यहाँ पे अपने आप को तैयार करने के लिए ये डिज़ाइन लगाया है। और यहाँ पे ये बाथरूम है जो कि अभी अधूरा है, थोड़ा सा काम बाकी है इसके अंदर। वैसे हमने काम कर दिया था, मैं दिखाता हूँ। तो ये देख सकते हैं अभी मैं जैसे ही अंदर आता हूँ, अंदर की तरफ आप देखेंगे तो पूरी सीलिंग हो चुकी है। यहाँ पे पीवीसी वाली सीलिंग है ये वाली। ओके, तो इसके अंदर भी लाइटिंग है, गीज़र वगैरह, एग्जॉस्ट फ़ैन वगैरह और हवा लेने के लिए भी फ़ैन हमने इंस्टॉलेशन कर दिया है, काफ़ी ज़बरदस्त है, ठीक है। तो अब हम बाहर निकलते हैं और आपको फ़ैन का लुक दिखाने वाले हैं। पहले हम एलईडी का दिखाते हैं। तो एलईडी टीवी के लिए ये वाला स्विच बोर्ड है जो कि ऊपर की तरफ भी है ताकि वायरिंग नज़र ना आए टीवी की। ओके, तो ये वाली स्विच बोर्ड हमने लगाया और यहाँ पे बहुत सारी लाइटें जो कि काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिल रही है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाली तीन लाइटें काफ़ी खूबसूरत है। वैसे डिज़ाइन कॉपी करके आप अपने घर में यूज़ ले सकते हैं। कितना खूबसूरत काम है गाइस, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कितना अच्छा लग रहा होगा। हमारे यहाँ मकराना में क्या होता है कि एक मान लीजिए तीन भाई है, तीन भाई के लिए तीन रूम बनाए गए हैं। अगर एक भाई की शादी है तो एक भाई का रूम कंप्लीट किया जाता है। तो ये वही यहाँ पे सिस्टम अपनाया गया है, एक रूम का पूरा फाइनली तैयार किया गया है। अब बाकी का जैसे जैसे भाइयों की शादी होगी तो उस कंडीशन में बाद में धीरे धीरे काम चलता रहेगा, ठीक है। तो ये वाला फ़ैन BLDC फ़ैन है और ये झूमर भी है। जैसे ही फ़ैन को ऑन करते हैं तो देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त स्पीड में फ़ैन चलने लग जाता है, यानी कि ये ग्लास टाइप का यहाँ पे फ़ैन है। अभी मैं इसको ऑफ करता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफ भी हो जाता है और झूमर भी स्टार्ट हो जाता है। जैसे ही ऑफ करते हैं तो ये झूमर बन जाता है, मतलब ये पंखड़ियाँ हैं अंदर सिकुड़ जाती है और ये फ़ैन फ़ैन लगता नहीं है। ओके, तो अब मैं झूमर को ऑन करके आपको दिखाता हूँ। मल्टी कलर है इसके अंदर, वाइट, मोम वाइट और मल्टी कलर है, ठीक है। तो ये वाला है सिस्टम। अभी फ़ैन को वापस से ऑन करके दिखाते हैं आपको। ये B L D C ceiling fan है, ठीक है ना। अच्छी खासी हवा है, वैसे झूमर वाले फ़ैन में अच्छी खासी हवा आती है, ठीक ठाक है, बट काम चल जाता है। ओके, तो ये देख सकते हैं भाई कितना खूबसूरत रूम मैंने आपको दिखाया है, काफ़ी ज़बरदस्त इंटीरियर इसका बनाया हुआ है, वैसे इंजीनियर ही बनाया होगा। चलिए इस गली की बात करते हैं तो इस गली के अंदर दो फ़ैन हैं और दोनों गली के अंदर स्विच बोर्ड भी लगाए गए हैं जो कि काफ़ी अच्छे हैं और बढ़िया लग रहे हैं ये सारी डिज़ाइनिंग। और इन सब डिज़ाइनों में आजकल खर्चा बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ता है, तब जाके ये इस तरह का लुक आपको प्रोवाइड किया जाता है। ओके, तो चलिए हम आपको बाहर की लुक तो दिखा दिया, अंदर का भी लुक दिखा दिया। अब थोड़ा सा नीचे हॉल के अंदर हमने क्या-क्या किया है वो सब कुछ हम आपको दिखाने वाले हैं। ओके गाइस, तो ये देख सकते हैं ये पूरा सीलिंग 100% सीलिंग है, कहीं पे भी बिना सीलिंग का जगह नहीं है। यहाँ पे नीचे आते हैं हम हॉल के अंदर, तो यहाँ पे छत के अंदर लाइटिंग की गई है, वहाँ पे कोई भी सीलिंग नहीं है, दीवारों के अंदर ट्यूबलाइट्स वगैरह है। ओके, वैसे मैं कमरों के अंदर दीवारों में ट्यूबलाइट्स नहीं लगाता क्योंकि छत के अंदर ही मैं ज़्यादातर सोचता हूँ छत के अंदर ही जितना भी पैनल लाइट है वो लगा दी जाए, तो वैसे ही मेरी आदत है, मैं ज़्यादातर ऐसा ही काम करता हूँ। तो गाइस ये है पूरा हॉल और ये बड़ी सारी बिल्डिंग है जिसमें हमने वर्क किया है। ओके, तो आपके आंखों के सामने सब कुछ यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। और वैसे तो यहाँ पे स्क्वायर फीट के हिसाब से हम काम लेते हैं, दस रुपये, बारह रुपये, पंद्रह रुपये, तो यहाँ पे भी कुछ इसी तरीके की पैसा हमने लिया, दस बारह पंद्रह रुपये के अप्रॉक्सीमेटली हमने यहाँ पे स्क्वायर फीट के हिसाब से ले लिया है। तो जनरेटर वगैरह के कनेक्शन सब अलग होते हैं, इनके प्राइस अलग होते हैं और चेंज ओवर वगैरह सब के प्राइस अलग होते हैं। सिर्फ हमारा काम होता है स्विच बोर्ड तक का वर्क करना, गीज़र एसी वगैरह सब कुछ अलग होता है। सीलिंग के अंदर फ़ैन वगैरह लगाना वो तो हमारे अंदर ही होता है, बाकी सीलिंग के अंदर अगर फ़ैन नहीं है और कहते हैं कि हमें फ़ैन लगवाना है, उस डिज़ाइन में नहीं है लेकिन लगवाना है, तो उसका चार्ज अलग-अलग होता है। पानी की मोटर वगैरह सबका चार्ज इसी के अंदर ही होता है, बारह पंद्रह तेरह पंद्रह सत्रह रुपये के अंदर अंदर होता है। ओके, बाकी स्विच बोर्ड जितने भी जहाँ पे भी लगेंगे सबकी प्राइस सेम, मतलब इसी स्क्वायर फीट के अंदर ही आती है। इसके अलावा एक्सटर्नल काम होता है वह सब अलग प्राइस में होता है। ओके, और इलेक्ट्रिशियन का सबसे आखिर काम यही होता है कि इसका मेन लाइन कनेक्शन का कनेक्टिविटी करके बाहर जाए।
दोस्तों उम्मीद है आपको यह वाली वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त लगी होगी, लेकिन मैं आपको एक चीज़ नोटिस दे देता हूं आपको ज़बरदस्त वाला, इसको ज़रूर सुनिए। मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। अगर आप किसी ग्राहक के काम लेते हो, नया काम जहां नीचे से ऊपर तक खड़ा होता है बिल्डिंग, वह अगर आप काम लेते हो तो पहले से ही बात कर लेनी है कि आप प्रोफाइल लाइट लगाओगे या फिर प्रोफाइल लाइट जो भी आपको मोबाइल में आप फोटो वगैरह कैप्चर होता है तो पार्टी को आप दिखा देना कि ये वाली डिज़ाइन, ये वाली चीज़ है, ये वाली आप लगाओगे या नहीं लगाओगे। क्योंकि मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप 10 या 15 रुपये के अंदर आप बात कर लेते हो 15 रुपये फीट स्क्वायर फीट के हिसाब से, फिर बाद में ग्राहक कहता है कि हमें दीवार के अंदर प्रोफाइल लाइट चाहिए, बेड के अंदर प्रोफाइल लाइट चाहिए, छत के अंदर बहुत सारी प्रोफाइल लाइट चाहिए, छत में बहुत सारी डिज़ाइनिंग, बहुत सारे झूमर वगैरह। बाद में अगर प्लानिंग होती है तो हमारे घाटा लगता है, इलेक्ट्रिशियन को लोग घाटा लगता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पहले से ही कंफर्म करवा लेनी चाहिए। आजकल इंटीरियर डिज़ाइन के अंदर बहुत सारी लाइटें इंस्टॉलेशन करवाते हैं लोग, ज़मीनों में भी लाइटें इंस्टॉलेशन करवाते हैं। मेरी आप बात ये समझना, गौर करना। तो मुझे उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। वीडियो को आपने लास्ट तक देखा होगा इसलिए धन्यवाद। आपके लिए बहुत सारी वीडियोस अपलोड करते रहेंगे। चलिए दोस्तों, बाय बाय।